Welcome to Star Education. दोस्तों, Star Education में आप सभी का स्वागत है। आज आप सभी को पता है 18 तारीख 18 तारीख ने सभी स्टूडेंट ने जो ट्वीट किया है उस ट्वीट के मत ट्वीट के ऊपर रेलवे की ओर से एक नया अपडेट जारी हुआ है। रेलवे NTPC CBT 1 के परिणाम को लेकर उम्मीदवार चिंता पर हैं। ध्यान रखें कि परीक्षा उम्मीदवार प्रावधान के अनुसार रेल मंत्रालय ने स्पष्ट किया है। दोस्तों, आज की अपडेट है, यहाँ पर आप देख सकते हैं 18 जनवरी, क्योंकि यहाँ पर लाखों विद्यार्थियों ने, करोड़ों विद्यार्थियों ने सपोर्ट किया, टीचरों ने सपोर्ट किया, हमने भी आपको मतलब ट्वीट किया, सभी ने, आपने सबने मिलकर ट्वीट किया है। तो दोस्तों यहाँ पर क्या दे रखा है पूरी डिटेल देखेंगे, वीडियो शुरू से लेकर एंड तक देखेंगे। और रेलवे की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइए, वहाँ पर आपको पीडीएफ मिलती रहेगी। कुछ उम्मीदवार आरआरबी केंद्रीकृत रोजगार संख्या एक बटा दो हज़ार उन्नीस गैर तकनीकी लोकप्रिय श्रेणी के लिए स्नातक और गैर स्नातक के लिए परीक्षा चली। दूसरे चरण के लिए शॉर्टलिस्ट प्रक्रिया की चिंता जताई जा रही है। 14 जनवरी 2022 को रिजल्ट जारी हुआ, लेकिन रेल मंत्रालय के अनुसार दोस्तों रेलवे रेल मंत्रालय ने क्या अपडेट दिया, उम्मीद उम्मीद उम्मीदवारों ने स्तर पर पोस्ट पोस्ट वाइज परिणाम जारी किया गया। यानी एक स्टूडेंट तीन तीन चार चार जगह पास है तो वो क्या चार चार एग्जाम देगा। देखिए, दूसरे परीक्षा के लिए कंप्यूटर आधारित टेस्ट के लिए उम्मीदवारों को शॉर्टलिस्ट प्रक्रिया अट्ठाईस दो दो हज़ार का प्रकाशित मूल्य यानी एडवर्टाइज नंबर जो पॉइंट नंबर तेरह के अंदर ये बताया गया है, इस रोजगार की अधिसूची के तहत तेरह श्रेणियों का विज्ञापन जारी किया गया। दोस्तों, जो ग्रेजुएशन पास है उनके लिए और जो स्नातक पास है उनके लिए छः और जो सातवें वेतन आयोग के लिए भी छः श्रेणियों के अंदर विभाजित किया गया था। इन्होंने ये भी बताया गया कि भर्ती दिया, भर्ती के चरण की प्रक्रिया में पॉइंट नंबर तेरह पॉइंट सिक्स में अंगीकृत किया गया प्रत्येक उम्मीदवार को शर्त के अनुसार परिणाम का प्रावधान। क्या पूछा है, परिणाम कड़ी से अधिकृत सूची जारी की गई। तो यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे रेलवे की ओर से क्या क्या अपडेट है। इन्होंने ये दे रखा कि एक के लिए आपको 20 टाइम्स यानी 20 स्टूडेंट को पास करना है, एक पोस्ट के लिए 20 स्टूडेंट को पास करना, लेकिन 13 पॉइंट के अंदर ये भी दे रखा है। अब इसके अंदर क्या देखा है, इस शॉर्ट लिस्ट जारी में 7 लाख रोल नंबर, कितने 7 लाख कैंडिडेट होने चाहिए, लेकिन 7 लाख रोल नंबर नहीं मिले। इस पॉइंट के अंदर ये भी दे रखा है दोस्तों कि 7 लाख स्टूडेंट पास करना चाहिए, लेकिन 7 लाख सेकंड स्टेप के लिए पास नहीं हुए। अब इसके अंदर क्या कह रहा है, RRB RRB have be short list for candidate only for four and five times shortly for vacancy. एक वैकेंसी के लिए 4 से 5 विद्यार्थियों को पास किया गया। तो दोस्तों यहाँ पर जो पैंतीस पैंतीस हज़ार वैकेंसी है टू टाइम्स और 7 लाख होते, कितने होते, लगभग 7 लाख विद्यार्थी हैं, लेकिन 7 लाख विद्यार्थी पास नहीं किए गए हैं।
उसके बाद में और जो अपडेट क्या देखेंगे, ten candidate use for finish, यानी जो वर्तमान में वर्तमान की कैटेगरी है उनमें केवल 100 विद्यार्थियों को पास किया, यानी एक के लिए 10 विद्यार्थियों को पास किया गया है। तो ये रेलवे की ओर से नया अपडेट आया है। उसके बाद में कैटेगरी वाइज हाई स्कोर, तो दोस्तों हाई स्कोर भी कैटेगरी वाइज गई है। यहाँ पर देखेंगे 10,500 जो 10 लेवल की थी उनको पास नहीं किया गया। तो देखेंगे उसके बाद देखेंगे ग्रेजुएशन वालों के लिए समय और ऊर्जा बचाते हुए स्नातक और 12वीं पदों के लिए भर्ती एकीकरण के लिए सी बी टी वन के मानक टेन ट्वेल्थ पास के लिए बहुत नुकसान ना हो, इसलिए सी बी टी टू का मानक। कहने का मतलब है कि जो बारहवीं पास है उसका सी बी टी टू करवाया गया क्योंकि उनको नुकसान नहीं हो, तो ये उन्होंने ये प्रक्रिया दायर की है। तो ये रेलवे की ओर से अपडेट आया। रेलवे की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें। ये अगर आपको दोस्तों ऑल शिफ्ट का मॉडल पेपर सेट चाहिए तो नीचे लिंक मिलेगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you, धन्यवाद।